जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। वार्षिक परीक्षा कक्षा 11 sahityik Hindi का पेपर लेकर आ चुका हूं, सीआर कोड का। ये कोड का पेपर आपके इस विद्यालय पे आ रहा है, आप लोगों ने कमेंट करके बताया। तो चलिए sahityik Hindi का पेपर आप सभी को दिखाता हूं। देखिए भाई, जितना ज़्यादा आप लोग शेयर करेंगे, जितना ज़्यादा सब्सक्राइबर आएंगे, जितना ज़्यादा लाइक होगा, हम उतना ज़्यादा मॉडल पेपर आप लोगों के लिए लेकर आएंगे। ये कोई मॉडल पेपर मैं बोलता हूँ, लेकिन ये पूरा स्कूल में रियल में पेपर होता है। सरस्वती विद्या मंदिर का पेपर है ये। अगर आपके विद्यालय में होने वाला है तो यही पेपर आएगा, लिख के देता हूँ हंड्रेड परसेंट, ठीक है। इसलिए एक भी प्रश्न को हल्के मत लेना, एक भी प्रश्न मत छोड़ना और पूरा का पूरा नंबर लेकर आना, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। पहला है रानी केतकी की कहानी के लेखक हैं, तो सही विकल्प हो जाएगा मुंशी इंसा अल्लाह खां। उसके बाद है खड़ी बोली गद्य की प्रमाणिक रचनाएं कब से प्राप्त होती हैं, तो दोस्तों 19वीं शताब्दी के पूर्वार्ध से प्राप्त होती है, अर्थात 18वीं शताब्दी से, ठीक है। अगला है प्रेमचंद के समकालीन कहानीकार हैं, तो दोस्तों कहानी, जब आप कहानी का उद्भव और विकास पढ़ेंगे तो वहां पर प्रेमचंद युग और प्रसाद युग आएगा, जो कि एक साथ ही थे। तो प्रेमचंद के साथ जयशंकर प्रसाद समकालीन कहानीकार थे, ठीक है। इसके बाद है ब्राह्मण पत्रिका के संपादक थे, तो दोस्तों ब्राह्मण पत्रिका और हिंदुस्तान पत्रिका दो पत्रिकाओं के संपादक जो थे वे प्रताप नारायण मिश्र जी थे। इसके बाद है चंद्रधर शर्मा गुलेरी की प्रसिद्ध कहानी है, तो दोस्तों उसने कहा था, ये अभी यूजीसी नेट में भी लगी है, बहुत अच्छी कहानी है, ठीक है। इसके बाद है बीसल देव रासो रचना है, तो ये जो बीसल देव रासो रचना है वो है नरपति नाल की, ठीक है। इसके बाद है तार सप्तक के संपादक हैं, तो दोस्तों अज्ञेय जो है वो तार सप्तक के प्रकाशक हैं। इसके बाद है छायावादी कवि हैं, तो दोस्तों ये जो सुमित्रानंदन पंत जी हैं वो छायावाद के कवि हैं। सूर तुलसी सॉरी जो प्रसाद पंत निराला ऐसा आता है, ठीक है, कहने में। इसके बाद है दलपत विजय किस काल के कवि हैं, तो दोस्तों दलपत विजय जो हैं वो आदिकाल के कवि हैं, ठीक है। इसके बाद है वीरगाथा काल में निम्नलिखित रचना कौन सी है, तो वीरगाथा काल की कौन सी रचना है, तो संदेश रासक है, ठीक है। इसके बाद है श्रृंगार रस का अस्थायी भाव, ये होता है रति। अलंकार में एक ही शब्द की आवृत्ति होती है और अर्थ भिन्न भिन्न होते हैं, तो दोस्तों ये अलंकार है यमक, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है वीर रस का अस्थायी भाव बताइए, तो वो होता है उत्साह। नील सरोरु श्याम तरुण अरुण बारिज चयन, करहु सोमम उर्धाम सदा क्षीर सागर शयन में छंद है पूछा है, तो दोस्तों यहाँ पर आप बता दीजिएगा कौन सा है, आप देख लीजिएगा अपने पुस्तक में, मात्रा गिन लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद है रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सोन, पानी गए न उबरे मोती मानुष चोन। इन पंक्तियों में निहित अलंकार कौन सा है, तो शब्द एक अर्थ अनेक वही है श्लेष, अर्थात श्लेष अलंकार है। इसके बाद है पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं तथा दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं, यह छंद है सोरठा। तो यह छंद कौन सा है, सोरठा, ठीक है। इसके बाद है निम्नलिखित शब्दों के संधि विच्छेद लिखिए, तो संधि विच्छेद लिखना है। सज्जन का संधि विच्छेद होगा, तो दोस्तों यहाँ पे दूसरा विकल्प हो जाएगा सही, सतधन जना, ठीक है, सज्जना।
इसके बाद है उज्ज्वल की सही संधि विच्छेद होगी तो इसका भी हो जाएगा उत धन ज्वल। इसके बाद है प्रेजते का संधि विच्छेद होगा तो प्राधन एजते। इसके बाद है निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन कीजिए। महादेवा में कौन सा समास है तो बहुव्रीहि समास है। प्रतिगृहम में समास है, अव्ययीभाव समास है। निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करना है। इदम पुल्लिंग का तृतीया बहुवचन का रूप होगा तो दोस्तों ये होगा ए भी। इसके बाद है आत्मनः शब्द का सप्तमी एक वचन का रूप होगा तो ये होता है आत्मनि। फिर है अस्था धातु लिट लकार उत्तम पुरुष बहुवचन का रूप होगा तो ये होता है अस्थास्यामः। इसके बाद है नी धातु लोट लकार मध्यम पुरुष द्विवचन का रूप है तो ये होता है नयतम। इसके बाद है भूतः शब्द में प्रत्यय है तो यहाँ पर जो अ में है क्वत वो है। फिर है धीमत शब्द का प्रत्यय है तो दोस्तों ये आपको देख लेना क्या है। वैसे यहाँ पर ये जो ये जो कत है दा वही होगा, लेकिन आप एक बार अपने टीचर से पता कर लेना। इसके बाद है प्रति अर्थात और या तरफ शब्द के योग में कौन सी विभक्ति है तो ये द्वितीया है। स्वाहा शब्द के योग में कौन सी विभक्ति है तो दोस्तों चतुर्थी है। इसके बाद यहाँ पर है संपा अर्थात समीप शब्द के योग में कौन सी विभक्ति है तो दोस्तों आपको इसको देख लेना है, ठीक है, आपके इलेवेंथ में पता चल जाएगा। यहाँ पे इसके बाद खंड खा है, दिए गए गद्यांश को पढ़कर उन पर आधारित प्रश्नों का उत्तर देना है। आचरण का विकास, आचरण का विकास जीवन का परम उद्देश्य है। आचरण के विकास के लिए नाना प्रकार की सामग्रियों का जो संसार संभव शारीरिक ऐसे ऐसे डॉट डॉट करके जो भी पैराग्राफ है आप इसको देख लीजिए। इसके जो क्वेश्चन आए हैं वो भी आप यहाँ पर देख लीजिए। पहला है उपर्युक्त गद्यांश के पाठ और लेखक का नाम लिखना है, फिर है रेखांकित अंश की व्याख्या करना है, फिर है व्यक्ति के जीवन पर का परम उद्देश्य क्या है, इसके बाद है उपर्युक्त गद्यांश के माध्यम से लेखक किस बात को उजागर करना चाहता है, और इसके बाद आपको एक दिया गया है लेखक ने आचरण का संगठन करता किसे बताया है। ये जो क्वेश्चन है दोस्तों बिल्कुल नहीं छोड़ना है, वीडियो को पुश कर लो, हल कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो, जो भी करना हो कर लो, लेकिन एक भी नंबर आपका कम नहीं होना चाहिए, क्योंकि समय से पहले मैं आपको दिखा दे रहा हूं पेपर। दूसरा आया है दिए गए पद्यांश पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहाड़ी ही है तम हिम भया, हिम है गया बिलाई, जो कछु था सोई भया, अब कुछ कहा ना जाई। इसका भी यहाँ पर है कि कबीर ने पानी और बर्फ का उदाहरण देकर क्या बताया है, तो इससे आपको पता चल गया है कि ये किसका है, इसके कबीर के पाठ का है। तो ठीक है, यहाँ पे पांच प्रकार के प्रश्न बनाए गए हैं। अंगा देख सकते हो है जीवात्मा मोक्ष प्राप्त करके किसका रूप धारण करती है, तो वो सब आपको लिखना है अच्छे से, एक भी क्वेश्चन आपको छोड़ना नहीं है। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो वीडियो को, जितना ज़्यादा आप शेयर करोगे उतना ज़्यादा मैं मॉडल पेपर लेकर आऊँगा, उतना ज़्यादा आप लोगों के लिए यहाँ पर वो प्राप्त मतलब सहायता रहेगा।
इसके बाद है निम्नलिखित किसी एक लेखक का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी प्रमुख रचनाओं का उल्लेख कीजिए। तो पहला है श्याम सुंदर दास, रामवृक्ष बेनीपुरी और फिर है राहुल संस्कृत्यानंद। तो दोस्तों यहाँ पर किसी भी एक का आपको लिख देना है। इसके बाद है फिर से एक कवि का जीवन परिचय लिखना है, चाहे सूरदास, कविवर बिहारी, कबीरदास। तो इन तीन में से भी आप किसी का भी लिख देंगे, आपका काम चल जाएगा। इसके बाद है बलिदान अथवा प्रायश्चित कहानी के उद्देश्य पर प्रकाश डालिए कि बलिदान कहानी जो है उसका उद्देश्य क्या है, प्रायश्चित कहानी क्या है, उस, उसका उद्देश्य क्या है। या फिर अथवा करके आया है ध्रुव यात्रा या आकाशदीप कहानी के मुख्य पात्र की चारित्रिक विशेषताएं बताइए। या तो आप बलिदान अथवा प्रायश्चित कहानी का उद्देश्य बताइए अथवा ध्रुव यात्रा या आकाशदीप कहानी के पात्र बता दीजिए, ठीक है, और उनका चरित्र चित्रण कर दीजिए। इसके बाद है स्वपठित नाटक के आधार पर किसी एक खंड के किसी एक प्रश्न का उत्तर दीजिए, यानी आपका जो स्वपठित कहानी है उसका कोई भी आपको एक दे देना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ है कुहासा और किरण नाटक के प्रमुख नारी पात्र सुनंदा का चरित्र चित्रण करना है, ठीक है। कुहासा और किरण नाटक के प्रमुख पात्र अमूल्य का चरित्र चित्रण कीजिए, अथवा करके दिया गया है। खा है आन का मान नाटक के आधार पर सफियतुन्निसा का चरित्र चित्रण कीजिए। आन का मान नाटक के आधार पर नाटक के उद्देश्य या संदेश पर अपने विचार बताइए। अग्गा है गुरु गरुड़ ध्वज नाटक की विशेषताओं का उल्लेख कीजिए या गुरु गरुड़ ध्वज नाटक की रचना रचनाकार के किन उद्देश्यों से प्रेरित होकर है की है वह आपको बताना है। इतना ही नहीं, अभी और क्वेश्चन भी हैं जो आप ध्यान से देख लीजिए। है सूतपुत्र नाटक की भाषा पर शैली पर, भाषा शैली पर प्रकाश डालना है, अथवा करके यहाँ पर एक और क्वेश्चन है। फिर एक क्वेश्चन है राज मुकुट नाटक के आधार पर शक्ति सिंह की चारित्रिक विशेषताएं बताइए, अथवा करके आया है राज मुकुट नाटक की कथावस्तु संक्षेप में लिखिए। तो आप कुछ भी कर लीजिए। इसके बाद है दिए गए संस्कृत गद्यांश का संदर्भ सहित व्याख्या करना है, अनुवाद करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि संस्कृत का एक पैराग्राफ दिया गया है, इसका हिंदी में आपको अर्थ बताना है। राष्ट्रभाषा हिंदी प्रचारे संलग्नम हिंदी साहित्य सम्मेलनम अत्र स्थितम अत्रैव च अनेक सहस्र संख्यैव देश विदेश विद्यार्थिभिः परिवृत्ता विविध विद्यापारंगते विद्वत्वरेणैः उपशोभिता च प्रयाग विश्वविद्यालयः भारद्वाजस्य प्राचीन गुरुकुल कुलस्य नवीनं रूपम इव शोभते। स्वतंत्रे अस्मिन् भारते प्रत्येकं नागरिकाणां न्याय प्राप्तेरधिकार घोषणायम् इव कुर्वन् उच्च न्यायालय अस्य नगरस्य प्रतिष्ठां वर्धयति। इसका आपको हिंदी में अर्थ बताना है। इसके बाद खा है दिए गए श्लोक का संदर्भ से हिंदी में अनुवाद करना है। अभिवादनशीलस्य नित्यं वृद्धोपवेशे पसे विना चत्वारि तस्य वर्धन्ते आयुर्विद्या यशोबलम, आयुर्विद्या यशोबलम। इसका भी आपको हिंदी में अनुवाद करना है, वो भी संदर्भ लिखने के साथ साथ संदर्भ लिखना है, प्रसंग भी लिखना है, ठीक है।
इसके बाद यहाँ पे संस्कृत का प्रश्न है, जहां पर आपको दो प्रश्नों का उत्तर देना है। पहला है का प्रयागस्य नाम इलाहाबाद इत्य करोत। उसके बाद है प्रयागः कस्मिन् राज्ये वर्तते। फिर है सर्वोच्च पर्वत शिखरस्य किम नाम। इसके बाद निम्नलिखित विषयों में से किसी एक विषय पर अपनी भाषा शैली में निबंध लिखिए। पहला है इंटरनेट, फिर है मेरे प्रिय साहित्यकार, फिर है स्वच्छता अभियान। और इसके बाद आपको नौवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो का संस्कृत में अनुवाद कीजिए। मैं तुम्हारे घर कल आऊँगा, गांव के चारों ओर वृक्ष हैं, अध्यापक छात्र को पुस्तक देता है, नदी पूर्ववत बहती है। तो किसी भी चार का, चार में से दो का आपको करना है, कर दीजिएगा। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को भी। जय हिंद, वंदे मातरम।